Hi friends, in Spotlight current event analysis UPSC booster part 23 में आप सबका स्वागत है। अब हम मैप देख रहे हैं, इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है हमारे करंट में आए हुए हैं। ये 2018 का पेपर है, देखो मैप के किस तरीके से सवाल पूछे गए हैं। तो region sometime mention in news और कंट्री, तो जो रीजन्स न्यूज में आए हैं और उसकी कंट्री, इसमें से which of the pairs given above are correctly match, तो इस तरीके से पूछा जाता है। क्रीमिया हंगरी यूक्रेन में है, देखो ओरोमिया इथोपिया में है, है ना। कैटालोनिया क्राइसिस हुआ था टू रिस्क, है ना, 2017 में, तो पूछा गया है देखो करंट से। तो हमें इस तरीके से चीजें करनी है कि जो चीजें न्यूज में रहेंगी हम उसके ऊपर वर्कआउट करेंगे। तो आपने देख लिया कि ये वो मतलब या उसका रीजन कुछ होगा, उससे जुड़ी हुई चीजें पूछ रहे हैं, या फिर इस तरीके से भी टाउन्स मेंशन इन न्यूज और कंट्री, तो जो टाउन्स आते हैं तो वो भी आपको देख लेना जरूरी होता है। बहुत बार इसे आप नॉलेज बेस्ड सवाल भी कह सकते हो, क्योंकि ये न्यूज़पेपर में आया हुआ है तो आपको पता होना चाहिए कि ये किस मतलब कंट्री से जुड़ा हुआ है। तो will see analysis of paper also. तो रखीने एंड रोहिंग्याज का जो इश्यू था सारा, तो म्यांमार is important हमारे लिए। म्यांमार से जुड़ी हुई कुछ चीजें देखेंगे हम इंपॉर्टेंट। तो ये म्यांमार है, देखो म्यांमार को land of mountains and river बोला जाता है। मिलिट्री जनता वाला कंट्री है ये, मिलिट्री राज जिसे बोला जाता है। अब यहाँ पे म्यांमार के बारे में एक चीज मैं आपको बोलता हूँ कि बाउंड्रीज कौन कौन है ना, म्यांमार को बॉर्डर कौन कौन करता है। तो India is there, Bangladesh is there, ये देख लो यहाँ पे, ये इंडिया है, ये बांग्लादेश है, तो म्यांमार को बॉर्डर करने वाली countries. Then China is there, ये लाओस है देखो, फिर उसके नीचे थाईलैंड is there. तो इतनी सारी कंट्रीज है। और ये पूरा जो है वो बे ऑफ बंगाल है। तो Bay of Bengal, Bangladesh, India, China, Laos और थाईलैंड, इतनी सारी कंट्रीज म्यांमार को बॉर्डर करती है। आपको ये याद करना पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है म्यांमार के बारे में, ये यहाँ पे आप देख लो कि ये बे ऑफ बंगाल का रीजन है और यहाँ पे नीचे ये बांग्लादेश से जुड़ा हुआ सितवे पोर्ट है। देखो वन बेल्ट वन रोड, इसमें ये न्यूज में बहुत सितवे पोर्ट हमें पता होना चाहिए, म्यांमार से जुड़ी हुई चीज है। दूसरा इंपॉर्टेंट है that is कि रखीने, ये इसके नीचे है देखो, है ना, यहाँ पे रखीने जो इशू चल रहा है रोहिंग्यास का, तो ये रखीने प्रोविंस जो है वो यहाँ पे है, तो म्यांमार से जुड़ा हुआ है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। द नेक्स्ट वन, अगर म्यांमार के फिजिकल फीचर्स अगर आप देखोगे तो उसमें क्या क्या है, दो इंपॉर्टेंट रिवर्स है यहाँ पे, इरावदी एंड सॉल्विन। तो वेस्ट में जो है वो इरावदी है और ईस्ट में जो है वो सॉल्विन है। तो ये आपको दोनों इंपॉर्टेंट पूछी जा सकती है। यांगून या रंगून जो इसकी कैपिटल है वो इरावदी रिवर के बैंक पे है। तो इस तरीके से भी यूपीएससी ने सवाल पूछे हुए हैं कि आपको सिटी दी जाती है और उस सिटी से जुड़ी हुई रिवर या फिर किस रिवर के बैंक पे, तो वो आपको पूछा जाता है।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि आपने देखा होगा कि अंडमान निकोबार से जुड़े हुए सवाल बहुत पूछे गए हैं। तो अंडमान निकोबार वैसे भी न्यूज में था, और म्यांमार और अंडमान, नॉर्थ अंडमान, इसको अलग करने वाली जो चैनल है उसको बोला जाता है कोको चैनल। ये म्यांमार और नॉर्थ अंडमान को सेपरेट करता है। This is very important. Andaman sea, Coco channel आपको ध्यान में रखना है। देखो फिर ये कोको आइलैंड है, एक्चुअली कोको आइलैंड है नॉर्थ अंडमान जो म्यांमार का हिस्सा है। देन नेक्स्ट वन, म्यांमार में इसको छोड़ने के बाद एक इंपॉर्टेंट चीज है, यांगून करके रिवर है देखो, जो ऊपर से आती है चाइना से और वो यहाँ से फिर नीचे म्यांमार से जाएगी, तो वो भी हम देखेंगे। तो दूसरा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे Chin hills is there. Okay, अब देखो चाइना यहाँ पे है बट चीन हिल्स इंडिया और बांग्लादेश का जो मतलब वेस्ट एरिया है वहां से है ये। तो बहुत बार गड़बड़ हो सकती है कि चीन हिल्स चाइना में है या फिर म्यांमार में है, तो ये म्यांमार में है और इंडिया बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है। देखो ये जो रीजन है मतलब ये वेस्ट साइड में है। देन अराकान योमा, ये तो एक्सटेंशन है इंडिया से नॉर्थ ईस्ट से नीचे आता है। देखो माउंट विक्टोरिया इज देयर, तीन हजार फिफ्टी थ्री मीटर इसकी हाइट है देखो mount. Then Shan plateau is there, then Tanintharyi mountains, ये म्यांमार से होके चाइना तक इसका एक्सटेंशन है। देन नेक्स्ट वन, नीचे अगर आओगे आप तो Dawhna range is there, Dawhna range, उसके भी नीचे अगर आप देखोगे तो ये below Kuttung range is there, तो ये Dawhna range, below Kutung range is there, Shan plateau is there, Chin hills is there, then ये सारे Tansen Tong, okay, Tanintharyi, then Arakan Yoma, okay. Then next one, आपका नॉर्थ में आओगे आप तो Kumaon mountains is there, Naga hills का भी एक्सटेंशन थोड़ा आता है देखो। देन हकाबो राजी 5881 मीटर यहाँ पे देखो हकाबो राजी, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये कुछ जुड़ी हुई चीजें हैं, या म्यांमार के बारे में इतना हमें ध्यान में रखना है। देन नेक्स्ट वन, अब जैसे ये एक्सटेंशन नीचे जाता है, जैसे हमने लाओस की बात की अभी, इसको बॉर्डर करता है लाओस, तो will see the details of Laos also. तो वो एक डिटेल्स हम देखेंगे कि ये सारी जो कंट्रीज है, मतलब इसको पोजीशन देख लो एक बार आप कि ये म्यांमार है देखो, ये उससे जुड़ा हुआ जो है थाईलैंड इज देयर, ये लाओस इज देयर, हमने देखा दो इसको बॉर्डर कर रहा है। देन वियतनाम इज देयर, ये यहाँ पे कंबोडिया है। ओके, अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि इससे जुड़ा हुआ भी सवाल ऑलरेडी यूपीएससी पूछ चुकी है, जैसे Mekong Ganga cooperation is there, India plus five Asian nations. अब मेकोंग गंगा, मेकोंग जो रिवर है वो चाइना से आती है ऊपर से, तो China is there, then Myanmar is there, then Laos is there, then Thailand में भी आती है, और उसके बाद कंबोडिया और वियतनाम। मतलब ये सारी जो कंट्रीज है यहाँ पे साउथ ईस्ट एशिया, तो इन सबको वो कवर करती है Mekong, China, Myanmar, Laos, then Thailand, then Cambodia और देन वियतनाम। तो Mekong is a very important longest river of South East Asia, जिसकी लेंथ है 4184 metre, kilometres, okay, not metre, four hundred one thousand eighty four metres. तो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है मेकोंग। उसके बाद अगर हम थाईलैंड की बात करेंगे तो थाईलैंड के, थाईलैंड को कौन-कौन बॉर्डर कर रहा है, देखो Malaysia is there, Myanmar is there, Cambodia is there, Laos is there, okay. China नहीं करता, ये लाओस है ऊपर से और म्यांमार है। तो थाईलैंड के लिए इंपॉर्टेंट बॉर्डर कौन-कौन करता है। दूसरी चीज है Bangkok river is, Bangkok is there. तो ये जो बैंकॉक है, बैंकॉक चाओ प्राया रिवर के बैंक पे है। देखो जैसे हमने देखा कि यांगून जो है वो इरावदी के बैंक पे है, जैसे वैसे ही बैंकॉक जो है वो चाओ प्राया रिवर के बैंक पे है। The next one Cambodia is there. Cambodia को बॉर्डर करने वाले देश कौन से? Thailand is there, Laos is there, Vietnam is there, okay. और ये गल्फ ऑफ थाईलैंड है, ये पूरा का पूरा जो है it's a gulf of Thailand. Then उसके बाद Laos, Laos it's only landlock country in South East Asia. देखो बाकी सारी जो कंट्रीज है वो लैंडलॉक नहीं है, ये पूरा पानी देखो यहाँ पे, तो लैंडलॉक मतलब है ना, सारी तीनों जगह से चारों साइड से वो पूरी की पूरी लैंड से या देश होते हैं आजू बाजू में उसके। तो Laos is there. Then Vietnam is there. Vietnam को बॉर्डर करने वाले देश देखो, China is there, Laos is there, Cambodia is there. तो ये तीन है बॉर्डर शेयर कौन कौन करता है वियतनाम के साथ, चाइना, लाओस और कंबोडिया। तो आपको एक चीज करनी पड़ेगी कि इसको ढंग से आप अगर ध्यान में रखोगे तो कौन किसे मतलब बॉर्डर कर रहा है, that is very important for us, UPSC पूछती है। थाईलैंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। Thailand is known as a rice bowl of South East Asia. South East Asia का राइस बाउल इसे बोला जाता है। लैंड ऑफ व्हाइट एलिफेंट्स भी इसे बोला जाता है। और थाईलैंड का एक इंपॉर्टेंट इशू जो है, फीचर है, वो फीचर ये है कि it's only South East Asian country which was never colonised. मतलब ये इसको कभी भी कॉलोनाइज नहीं हुई है, मतलब जैसे इंडिया में ब्रिटिश आए थे तो उस तरीके से है ना, नसीब वाले लोग हैं थाईलैंड के, कोई नहीं आए यहाँ पे South East Asian country, okay. बाकी सारी कंट्री जो है कॉलोनाइज थी, तो वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट। उसके बाद इसकी जो करेंसी है वो बख्त है, देखो कंबोडिया की रियाल है, वियतनाम की डोंग है, लाओस की न्यू कीप है।
अब ये इसके फिजिकल फीचर्स थोड़े हम देखेंगे। उसमें भी एक, अ, थाईलैंड में ये फुकेट करके आइलैंड है, देखो यहाँ पे फुकेट। तो ये जो प्लेस है यहाँ पे फुकेट करके, it's a west of Kra peninsula. ये जो पेनिनसुला इसे बोला जाता है, इट्स अ क्रा पेनिनसुला, ये थाईलैंड से जुड़ा हुआ है। टूरिस्ट रिसोर्ट्स के लिए फेमस है फुकेट, और दूसरा है टीन माइंस के लिए भी ये फेमस है। ओके, देन वियतनाम की Ho Chi Minh city is there. तो हो ची मिन का नाम पहले साइगॉन था, तो ये भी एक ध्यान में रखना। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें। उसके बाद हम थोड़े फिजिकल फीचर्स के देखते हैं प्रॉपरली। मैंने आपको बोला था बैंकॉक है ना, Chao Phraya river is there, ये चाओ प्राया रिवर के बैंक पे है बैंकॉक। इस तरीके के सवाल ऑलरेडी यूपीएससी पूछ चुकी है कि आपको रिवर देती है और सिटी देती है, तो वो इंपॉर्टेंट होता है। The next one Khorat plateau is there, है ना, थाईलैंड के बीच में ही ये कोराट प्लेट्यू इज देयर, तो this is very important in case of Thailand. Then pink Chao Phraya is there, ये देखो ये जो रीजन है जैसे पिंक चाओ प्राया बोला जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। मतलब फिजियोलॉजिकल फिजिकल फीचर्स के बारे में बात करेंगे तो पिंक चाओ प्राया, उसके बाद Khorat plateau is there, Bangkok ये चाओ प्राया रिवर पे है, ये पूरा गल्फ ऑफ थाईलैंड है, तो दिस इज इंपॉर्टेंट। और गल्फ ऑफ थाईलैंड में डिप्रेशन की वजह से यहाँ पे साइक्लोन्स ओरिजिनेट होते हैं, तो वो भी एक चीज ध्यान में रखना। उसके बाद दूसरा है देखो लाओ, लाओस इज देयर, तो लाओस के बारे में इतना कुछ नहीं है, मतलब इंपॉर्टेंट है ना, टिपिकल ऐसी चीज नहीं है, लैंडलॉक है, वो एक ध्यान में रखना। Then Trung Phan is there, है ना, ये सारा रीजन जो है तो इट्स अ वियतनाम, वियतनाम से जुड़ा हुआ है। द नेक्स्ट वन, अब करेंसी जो है ना डोंग, तो यहाँ पे एक रिवर भी आपको मिलेगी डोंग नाम की, तो वियतनाम में डोंग नाम की रिवर भी है और उसकी करेंसी भी है। ये मेकोंग जो है जो ऊपर से आती है, देखो this is the mouth of Mekong, है ना। मेकोंग के बारे में मैंने बोला आपको कि लंबी नदी है, 4184 किलोमीटर उसकी लेंथ है, तो डोंग इज देयर, ये एक ध्यान में रखना। इन केस ऑफ कंबोडिया तो ओनले सैपिस, ये जो वाटर बॉडी आप देख रहे हो यहाँ पे बीच में। Then कार्डामोमेंट्स माउंटेन्स, कार्डामोम हिल से देखो in case of India, southern India में आप देखोगे तो यहाँ पे क्या है, अ, कंबोडिया और इसका एक्सटेंशन जाता है वियतनाम में, कार्डामोमिस माउंटेन इज देयर, तो वो एक चीज ध्यान में रखना। तो ये सारी जो थे वो साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज थी। इसमें बाद में अभी मलेशिया और उसके ऊपर भी एक टिपिकल वीडियो बन-, बनाएंगे हम, जैसे in case of Indonesia is there, तो वहां पे भी अर्थक्वेक्स की सिचुएशन आई थी जावा सुमात्रा के बीच में, तो वो सारे इंपॉर्टेंट जो करंट के इश्यूज है वो हम देखेंगे in case of map. Spotlight के साथ जुड़े रहिए, यूपीएससी बूस्टर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपके कोई सजेशंस होंगे तो वो कमेंट बॉक्स में बताइए। Thank you friends.